ओम श्री हनुमान अस्टोलाजी पिरिया मित्रो नमस्कार आज आपको जानकारी देंगे गरह राज सूरिय राशी परिवर्तन के बारे में जहां सूरिय को गरहों का राजा कहते हैं क्योंकि आपको मालूम है कि सूरिय का तेज प्रकाश नहां तो सब कुछ सब कुछ अंदकार में हो जाए अगर आपकी कुण्ड़ी में सूरिय के शुब इस्तती है तो जातक सूरिय की तरहीं चमकता है नेम फेम प्रसद्धी यश्मान उच्पद की प्राप्ति देश विदेशों में ख्याती प्राप्त इंपर्टाइंस एमियत उसका प्राकर्म उसकी प्रसिद्धी बहुत बढ़ती है और अगर आपकी जनम कुण्ड़ी में सूरिय के शुब इस्तती है तो बहुत प्रुशार्थ बहुत मेहनत बहुत परियत ने करने के बाद और अच्छा सोचना अच्छा करना हर किसी के लिए तो भी समय समय पर आपको अपयश का भागिदार होना पड़ता है उतना नेम फ कर 25 मिनिट पर यह आपका अपनी स्वयगरही सिंग राशी में संचार करेगा और आज चर्चा करेंगे धनू राशी वाले जातों को उपर यह सूरिय जो राशी परिवरता ने इसका क्या शुबाश उपर भाव रहेगा इसकी आपको जनकारी देंगे अगर आपको अपनी चंद राशी नहीं मालूम है तो मित्रों आप इसको अपनी परस्ले नाम राशी से भी देख सकते हैं और अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो उसको सब्स्राइब करें बैल आइकन बटन जरूब दमाएं शेयर करें वीडियो अच्छी लगए कमेंट वाक्स में जाए लि लेकिन आपकी स्वगरही मुल्त रिकॉन राशी में है इसलिए है स्वगरही होने की कारण यह आपको यहां पर शुपफलों की प्राप्ति कराएंगे आपको भाग्य उनक्ति का उसर मिलेंगे आपके पिता का भरपूर सही होगा आशिरवाद आपको प्राप्त होगा लेक आपके लंबी दूर पार की आत्रा हैं, आपके संपन होंगी, स्प्रिक्चिलोटी का भाव बनेगा, भगवान की ब्लेसिंग आशिरवाद बनेगा, और यहां लाव तरक की उन्यत्ति पिता का सही होग, लेकिन थोड़ा उनको स्वास्ते का ध्यान रखें, थोड़ी उनकी से करें उनका आशिरवाद करें, चुकि सूरिय का सिधा संबन आत्मा का कारक होता है, पिता से सिधा संबन होता है, तो इसलिए अगर आपके जर्म कॉंड़ी में सूरिय की इस्तिती खराब भी है, और आप अपने पिता का पूर्न आशिरवाद प्राप्त करते हैं, उनकी देता है तो इसलिए अपने पिता का आशिरवाद बनाए रखेंगे उनके कई अनुसार करें यहां आपको तरक्य उनक्ति का अपसर मिलेंगा भी इनकी सप्तम बाव पर जो दिरिस्टी पड़ रही हो थर्ड हाउस पर पड़ रही है वहां देव गुरु ब्रिस्पति भी बहुते बहुत लाब की परापति होगी भग resurrection आपको मिलेगा आपका name fame बढ़ेगा आपका प्राकर्म बढ़ेगा आपकी importance बढ़ेगी चोटी मोटी आत्रेंट टैवलिंग करते हैं, वहां भी आपकी इंप्रोटनेंस बढ़ेगी, वहां से आप लाब गेन करेंगे, चोटे बाई बैन, आपके सहे कर्मी, नीचे कारियर रहते हैं, आपके वैल विशर, सुब सिन तक मिलने वाले उनका लाब सही हो, पूरा, पूर की संतान तपक्ष के लिए अच्छी स्था, आप संतान तरक्क के उनका सहयोग राप्त होगा, विजारती वर के लिए अच्छी स्थाथी है, कोई कोरस एडमेशन करना आप कर सकते हैं, अच्छी स्थाथी है, और यहां पर आपका दाम पत्ते जीवन ने, यह भी बहुत किसी विवाशादी के सम्मन सुतरें बन सकते हैं, पहले से विवाइत हैं, तो एक दूसरे का लाप सहयोगा, आप पर पूर्ण रूप से पराप्त होगा, और आपका पार्णर आपके लिए बाग्देशाली तो आपका थाबित होगा, अगर आप पार्णर्शिप में कोई क यहाँ पर शुप फ़लों की प्राप्ते होगी, और आप तरक्यों नत्य करें, कैरियर से संबंदित, आप जो भी कारिये करते हैं, कोई नौकरी या विजिनेस को वेपार करते हैं, तो निस्चित रूप से, उसमें अगर बतलाव करना चाहें, तो आप कर सकते हैं, और आप उसमें को विस्तार करना चाहें, को विरिद्धी करना चाहें, या नया कारिया विसाय करना चाहें, यहाँ आपको तरक्यों नत्य के अवसर मिलेंगे, और आप यहाँ तो आप सक्सेस गिन करेंगें, लाब भाव में थोड़ी सी समय से में अपर थोड़ी सी रुकावट, थ की संभावना बनी रहेगी शार एक मांसिक संतुलन आपका ठीक रहेगा आप अपने धहरी एसास के बल पर निर्ने लेकर जो कारिये करेंगे उसमें आप उसे भलता पराप्त होगी लेकिन अपनी माताजी जी गर पिता जी की थोड़ा हेल्थ का थोड़ा ध्याम रेकिए उनक संभती की तो उसमें जल्द बाजी मत करें बहुत सोच समझगा शूबती थी और सूब मूरत में इस कारिये को करें ओल अवर देखें तो यहाँ पर नौकरी पक्षवालों के लिए इस्तती ओल ओर ठीक रहेगी थोड़ा उतार चड़ाओ रहेगा थोड़ा मिश्रित फल त अगर देखें तो यहाँ पर धनूराशी वाले जातों के उपर अगर आपकी जनम कुंड़ी के अंदर आपके और गरहों की दशानता दश आपके पक्षवर में चल लिए तो यहाँ सूरिये का जो ट्रांसिट है जो परिवरते ने यह आपको उनती तरह की जवसर देगा अ और अगर आपकी जनम कुंड़ी के अंदर इस्ति आप तो गरहों की परतिकूल चल ले या आप वशूब इस्ति में नहीं है तो इसके दस बीस तीस परतिस तक फ़ला आपको देखने को मिलें इसलिए एक बार अपनी जनम कुंड़ी का सरवादिक महत्तो होता है तो यह तरक्की उनत्ति करते हैं आपका मार्ग दर्शन होता है और चोटे-चोटे उपाय करने से आप गरहों को दुश्परवाब से बस्ते हैं सुखी रहे, सुस्त रहे, हस्त रहे, मुस्क्रात रहे, जैए शिरी राम, जैए शिरी हनुए